Good morning students, myself Dr. Bharat Singh Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. Today discuss about coordination compounds. हमने प्रीवियस लेक्चर में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस एंड द्विक लवण संकुल लवण के बीच डिफरेंस और वर्नर सिद्धांत के बारे में डिस्कस किया था। उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम experimental verification of Werner theory के बारे में अध्ययन करेंगे। कुछ प्रयोग के द्वारा हम वर्नर सिद्धांत की पुष्टि करते हैं, जिनमें से पहला एक्सपेरिमेंट जिसका हमने कल भी अध्ययन किया था, आज पुनः एक बार ब्रीफ करना चाहूँगा और आप ध्यान दें कि जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है वो है आयनिक अभिक्रियाएं या आयोनिक रिएक्शंस। जैसा कि हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि कोबाल्ट संकुलों में जो प्राइमरी वैलेंसी से जुड़े हुए एटम या ग्रुप आयोनिक नेचर के होते हैं, ये आयनिक रिएक्शंस कंप्लीट करते हैं। और कोबाल्ट कॉम्प्लेक्सेज में जो फर्स्ट आपका कॉम्प्लेक्स था वो था C O C L three dot six N H three. ये क्या करेगा, A G N A G N O three के साथ रिएक्शन करके थ्री मोल ए जी सी एल का प्रिसिपिटेट बनाएगा। आप देखिए इसको इस रिएक्शन के माध्यम से, यहाँ ये सी ओ सी एल थ्री है जो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स वर्नर ने लिया था, point six N H three A G N O three के साथ रिएक्शन करके थ्री ए जी सी एल या हम कहें तीन मोल ए जी सी एल का अवक्षेप प्रेसिपिटेट बनाएगा। इसलिए हमने इसको नीचे जो एरो का निशान लगा हुआ है उसका सिग्न या माउथ नीचे की ओर है क्योंकि ये प्रेसिपिटेट बनेगा। It means इस संकुल में तीन क्लोरीन परमाणु आय-, आयनित होने वाले हैं, अर्थात तीनों ही कोबाल्ट के साथ प्राइमरी वैलेंसी से जुड़े हुए हैं। जैसा कि वर्नर सिद्धांत के जो रूल्स थे उनका जब अपन ने प्रीवियस लेक्चर में संक्षिप्त में विवरण पढ़ा था तो उसमें यही था कि जो प्राइमरी वैलेंसी वाले होते हैं <clears throat> वो आयनिक संयोजकता शो करते हैं।
और इसीलिए जब ये तीनों प्राइमरी संयोजकता शो कर रहे हैं, आयनित होते हैं, तो कोबाल्ट की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो भी इन पे डिपेंड करेगी। तो हम कह सकते हैं कि कोबाल्ट की इसमें जो ऑक्सीकरण अवस्था है वो प्लस थ्री है और जो remaining six N H three हैं वो उसके कोऑर्डिनेशन नंबर को डिसाइड कर रहे हैं। तो इस कॉम्प्लेक्स में कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, सिक्स। अब आप ध्यान से देखेंगे कि ये छः के छः N H three secondary valency को कंप्लीट करते हैं या संतुष्ट करते हैं। और अगर हम इसकी स्ट्रक्चर देखें तो आपको ये समझ में आ जाएगा। या आप यहाँ ध्यान से देखिए, ये कोबाल्ट है और कोबाल्ट के साथ आप देखेंगे छः N H three coordination bond के द्वारा जुड़े हुए हैं, उपसहसंयोजक बंध बना रहे हैं। और ये तीन सी एल जो प्राइमरी वैलेंसी कंप्लीट कर रहे थे ये आयनित फॉर्म में बाहर निकल जाते हैं ए जी सी एल के साथ। तो इस प्रकार से C O C L three dot N H three की ये स्ट्रक्चर है। इसी प्रकार से जो वर्नर ने सेकंड कॉम्प्लेक्स लिया था वो लिया था C O C L three dot five N H three और ये भी ए जी सी एल के साथ ए जी एन ओ थ्री के साथ जब रिएक्शन करेगा तो टू मोल ए जी सी एल का प्रेसिपिटेट बनाएगा। आप यहाँ इसको भी इस रिएक्शन के माध्यम से और अच्छे से समझ सकते हैं। ये C O C L three dot five N H three है, ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करेगा to A G C L precipitate के रूप में बनेगा। अब आप यहाँ देखेंगे एक महत्वपूर्ण चीज़, जैसा कि प्रीवियस लेक्चर में हमने वर्नर सिद्धांत के कुछ सिद्धांत में से हमने संक्षिप्त में विवरण पढ़ा था, तो उसमें ये पढ़ा था कि जो आयनिक होते हैं वो प्राथमिक और द्वितीयक जो ऋणायन, ऋणायन होते हैं वो क्या करते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु की प्राइमरी एंड सेकेंडरी अथवा दोनों ही वैलेंसी को संतुष्ट कर सकते हैं। तो यहाँ क्लो-, क्लोरीन, क्लोराइड कैसा है आपका, ये ऋणायन है और ये प्राइमरी और सेकेंडरी अथवा दोनों प्रकार की संयोजकता कंप्लीट कर सकता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आप इस स्ट्रक्चर के माध्यम से आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएगा। आप देखिए ये आपका कोबाल्ट है और कोबाल्ट के साथ इस कॉम्प्लेक्स में फाइव एन एच थ्री थे, तो ये फाइव एन एच थ्री इसके साथ जुड़े हुए हैं, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बना रहे हैं और ये द्वितीयक संयोजकता शो कर रहे हैं। इसी प्रकार से इन तीन सी एल में से दो सी एल तो आयनित फॉर्म में अवक्षेप हो गए हैं। किसके? AgCl के रूप में आयनित, आयनित हो जाते हैं। और एक क्लोरीन परमाणु जो रिमेनिंग ये एक क्लोरीन परमाणु है, ये आपकी डबल नेचर शो कर रहा है। डबल नेचर मतलब ये आपकी द्वितीयक संयोजकता भी शो कर रहा है, अर्थात यह कोबाल्ट के साथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी दोनों संयोजकताओं को एक साथ संतुष्ट कर रहा है। कौन? क्लोरीन। यहाँ पर आपका क्लोरीन, क्लोरीन जैसा कि बताया था कि जो ऋणायन है वो प्राथमिक, द्वितीयक एंड सेकेंडरी दोनों ही संयोजकता दर्शा सकते हैं। तो इसीलिए आपने यहाँ पर देखा यहाँ केवल दो सी एल माइनस आयनित हो रहे हैं और दो सी, दो ए जी सी एल के रूप में प्रेसिपिटेट बन रहे हैं। इसी प्रकार से जो थर्ड कॉम्प्लेक्स वर्नर ने लिया था वो था C O C L three dot four N S three. ये भी ए जी एन ओ थ्री के साथ जब रिएक्शन करेगा तो केवल एक मोल ए जी सी एल का अवक्षेप बनाएगा। आप ध्यान दें, यहाँ देखेंगे इस रिएक्शन के माध्यम से C O C L three dot four N S three A G, A G N O three के साथ रिएक्शन की तो केवल ए जी सी एल ही बना एक मोल, और ए जी सी एल बना तो केवल सी एल माइनस एक आयनित फॉर्म में आया, अर्थात ये प्राथमिक संयोजकता को संतुष्ट कर रहा है केवल एक सी एल। जबकि शेष दोनों क्लोराइड आयन कोबाल्ट की प्राइमरी एंड सेकेंडरी दोनों प्रकार की संयोजकता को संतुष्ट कर रहे हैं। इस स्ट्रक्चर के माध्यम से आप देखें ये चार एन एस थ्री है, ये तो द्वितीयक संयोजकता को ही संतुष्ट करेंगे, लेकिन दो सी एल ये यहाँ पर द्वितीयक संयोजकता को कोबाल्ट के साथ सही संतुष्ट कर रहे हैं। और इसी प्रकार से अगर हम next C O C L three dot N S three का भी अगर एग्जाम्पल लें तो ये ए जी एन ओ थ्री के साथ कोई अवक्षेप नहीं बनाएगा। सिल्वर नाइट्रेट के साथ ये, इसका अर्थ क्या हुआ कि इसमें एक भी क्लोरीन परमाणु ऐसा नहीं है जो कोबाल्ट के साथ आयनिक बंध द्वारा जुड़ा हुआ हो, अर्थात तीनों क्लोराइड आयन कोबाल्ट के साथ कौन सा बॉन्ड बना रहे हैं? उपसह संयोजक बंध बना रहे हैं या उपसह संयोजक बंध के साथ जुड़े हुए हैं। और कोबाल्ट की प्राइमरी एंड सेकेंडरी दोनों प्रकार की वैलेंसी को ये संतुष्ट कर रहे हैं। कौन? जो आपके ये क्लोराइड आयन है। और इसकी ये स्ट्रक्चर देखने के बाद ये आपको एकदम से समझ में आ जाएगा, ये क्लियर हो जाएगा कि वास्तव में ये जो क्लोराइड आयन है ये यहाँ पर उपसह संयोजक बंध बना रहे हैं, इसका मतलब ये यहाँ पर द्वितीयक संयोजकता को कोबाल्ट के साथ कंप्लीट कर रहे हैं। अब सेकंड जो बिंदु आता है प्रयोग में वो, वो है उसका हिमांक में अवनमन। हिमांक में अवनमन तथा चालकता प्रयोगों के इन दोनों के अगर जॉइंट कंक्लूजन देखें तो वर्नर सिद्धांत की ये पुष्टि करते हैं। हिमांक में अवनमन के प्रयोग से पदार्थ के कणों की संख्या ज्ञात की जा सकती है, जबकि चालकता या कंडक्टिविटी के प्रयोगों से आवेश की संख्या को ज्ञात किया जा सकता है। ये ध्यान देने की बात है कि हिमांक से तो किसका जो आपका मैटर होगा, पदार्थ होगा, उससे किसकी संख्या ज्ञात की जाएगी, कणों की, और जबकि कंडक्टिविटी से जो आवेश आएगा उसकी संख्या को ज्ञात किया जाएगा। अगर हम इन दोनों को हिमांक में अवनमन और चालकता को कोबाल्ट क्लोराइड व अमोनिया के रेफरेंस में, अमोनिया के कॉम्प्लेक्स के रेफरेंस में देखें तो इस नीचे एक टेबल दी गई है, उसके साथ हम ये आसानी से पता लगा सकते हैं। जैसे सपोज that ये आपकी एक टेबल है जिसमें एक संकुल के फॉर्मूलाज दिए हुए हैं, साथ में दिया हुआ है कि हिमांक अवनमन प्रयोगों से कणों की संख्या और उसके पैरेलल दिया गया है चालकता प्रयोग से आवेशों की संख्या, then structure. अब आप देखिए फर्स्ट जो संकुल का स्ट्रक्चर है वो है C O C L three dot six N H three. अगर इसकी हम स्ट्रक्चर देखेंगे तो इसकी स्ट्रक्चर में आपको क्या मिलेगा कि जो इसकी स्ट्रक्चर होगी इसमें तीन सी एल माइनस ये तो आयनित हो जाएंगे और remaining six N H three ये एक साथ कोबाल्ट के साथ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाएंगे। अर्थात हम कहें कि six N H three and cobalt, जैसा कि मैं ये आपको ये प्रीवियस स्लाइड में दिखाता हूँ, ये, ये आपके सिक्स एन एच थ्री हैं और ये तीन सी एल माइनस है, तो ये तीन सी एल हो गए और ये पूरा एक, ये एक कण के रूप में हो गया, तो तीन और एक चार, तो total C O C L three dot six N H three complex में चार कण आपको दिखाई देंगे। तो हिमांक अवनमन में कणों की संख्या कितनी शो हुई, चार। और अब आवेशों की संख्या कितनी होगी, क्योंकि आवेश की संख्या आप जैसे ही उस पर देख रहे हो C O C L three dot six N H three की स्ट्रक्चर प्रीवियस स्लाइड में देखी, तो जैसे ही तीन सी एल माइनस जाएंगे बाहर अवक्षेप, अवक्षेप के रूप में जाएंगे, तो यहाँ देखेंगे कि C O N H three के ऊपर थ्री प्लस आ जाएगा और तीन सी एल माइनस, तो टोटल जो आपकी वैलेंसी होगी वो सिक्स आवेश के रूप में शो होगी। और इसकी जो स्ट्रक्चर दिखाई देगी वो आपको ऐसी दिखाई देगी, C O N H three का whole six three plus three C L minus. आवेश आप यहाँ से भी काउंट कर सकते हैं, तीन सी एल माइनस और प्लस थ्री, तो टोटल सिक्स आवेश हो जाएंगे। इसी प्रकार से नेक्स्ट भी आपका कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला से समझ सकते हैं।
यहाँ पर भी आप देखेंगे C O C L three dot five N H three का जब आप स्ट्रक्चर देखते हैं, प्रीवियस स्लाइड में अभी आपने देखा था, तो उसमें क्या होगा, इसमें केवल दो सी एल माइनस अवक्षेपित होंगे। तो यहाँ पर टोटल कण की संख्या क्या हो, हो जाएगी, फाइव एन एच थ्री और कोबाल्ट के रूप में एक कण हो जाएगा और टू सी एल माइनस के रूप में दो कण हो जाएंगे। टोटल मिला के आपके कणों की संख्या तीन हो जाएगी। और इसके आवेश की जो संख्या हो जाएगी, चूँकि दो सी एल माइनस अवक्षेपित हो रहे हैं तो दो तो सी एल माइनस और दो सी एल जा रहे हैं, तो इस पर जो कोबाल्ट और एन एच थ्री के ऊपर रिमेनिंग आवेश बचेगा वो टू प्लस के रूप में बच जाएगा, तो टोटल आवेश हो जाएगा फोर। इसी प्रकार से C O C L three four N H three के रूप में भी देख सकते हैं, यहाँ केवल एक सी एल माइनस अवक्षेपित होगा, तो यहाँ पर जो कणों की संख्या होगी remaining four N H three और cobalt one plus one C L minus, तो टोटल टू कण, और आवेश की संख्या भी एक सी एल के रूप में अवक्षेपित हो रहा है माइनस वन, और उस पर रिमेनिंग प्लस बचेगा, एक प्लस एक बराबर टू आवेश हो जाएगा। इसी प्रकार से लास्ट जो आपका कॉम्प्लेक्स है वो C O C L three dot N three N S three के रूप में अगर देखें तो यहाँ पे इन्हीं, इन्हीं की तरह एक कण जीरो आवेश के रूप में आपको दिखाई देगा। तो इससे हिमांक में अवनमन तथा चालकता प्रयोगों से आप उसकी स्ट्रक्चर और कणों की संख्या, आवेश की संख्या आदि के बारे में जानकारी कर सकते हैं। अब आता है <clears throat> इसी वर्नर सिद्धांत की एक और महत्वपूर्ण बात है। उन्होंने क्या कहा कि जो कॉम्प्लेक्स या उपसहसंयोजक आयन अथवा अणुओं की निश्चित आकृति भी इन्होंने दी। किसने? वर्नर ने। उन्होंने कहा कि अगर केंद्रीय धातु परमाणु या आयन के चारों ओर समस्त लिगेंड एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित होते हैं तो क्या हो जाएगा, निश्चित व्यवस्थित होने के कारण उपसहसंयोजक यौगिकों में एक त्रिविमीय समावयवता पाई जाएगी। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर आप देखें, अगर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो यौगिक की जो स्ट्रक्चर होगी वो अष्टफलकीय होगी। जैसा देखिए यहाँ पर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो ये यौगिक जो स्ट्रक्चर बना रहा है वो अष्टफलक के रूप में आपको ये दिखाई दे रहा है। ये six coordination number one two three four five and six, तो यहाँ पर इसकी आकृति भी निर्धारित हो जाती है। इसी प्रकार से अगर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है तो उससे क्या हो जाएगा आपका, वो वर्ग समतल हो जाएगा। देखिए ये वर्ग समतल की स्ट्रक्चर है अगर आपकी कोऑर्डिनेशन नंबर चार है। साथ में चार वाले यौगिक चतुष्फलकीय संरचना में भी पाए जाते हैं, जैसे ये चतुष्फलक के रूप में भी कोऑर्डिनेशन नंबर फोर वाले यौगिक पाए जाते हैं। तो ये, ये संरचनाएँ भी किस, किसके सिद्धांत से प्रूफ होती हैं? वर्नर सिद्धांत से प्रूफ होती हैं। इसीलिए वर्नर को हम क्या मानते हैं, क्योंकि उपसहसंयोजक यौगिकों के जो आधारभूत सिद्धांत दिए थे या बेसिक प्रिंसिपल्स क्रिएट किए थे वो वर्नर ने ही क्रिएट किए थे। इसीलिए वर्नर को हम उपसहसंयोजन रसायन के पिता भी कहते हैं या फादर ऑफ कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री भी कहा जाता है। अब, अब आपका आता है उपसहसंयोजन रसायन में प्रयुक्त कुछ महत्वपूर्ण पद। महत्वपूर्ण पद कौन-कौन से हैं, उन महत्वपूर्ण पदों, पदों के बारे में हम कल डिटेल से अध्ययन करेंगे।